अर्याना सरकार की तरफ से नाइट कर्फ्यू के ओडर हो गए हैं जिसके तहत बात ये कि जो लोगों की मुमेंट है अनाविशक मुमेंट है रात को नो बज़े से पांच बज़े तक वो प्रतिबंदित कर दी गई है रोक लगा दी गई है और ये रोक आज से ही लागो होगी यानि 12 तारिक से ही लागो होगी और इसमें कुछ अग्जेम्शन दी गई हैं सुभावी का कुछ छूट दी गई हैं इसमें हमारी जितनी भी एक तो लोगों को डूटियां करेंगे वो हमारे सरकारी या धिकारी करमचारी exempted रहेंगे अपना आइकार वगर दिखा करके वो इसके exemption ले सकते हैं जितने भी हमारी पुलिस है, आर्मी है, पेरा-मिलिटरी फोर्स हैं, वो हमारी uniformed forces हैं वो इसमें exempted हैं health care personnel, जो emergency duties करते हैं जो routine duties करते हैं, वो exempted हैं जो municipal workers हैं जो नगरपाली का काम करते हैं चाहिए वो सफाई का काम करते हैं, वो फायर का काम करते हैं वो exempted हैं जो reporters हैं, पत्रकार हैं वो भी इसमें exempted हैं जो electricity का काम करने वाले लोग हैं वो इसमें exemption रहेंगा उनका fire के संबंधित जो emergency services में काम करते हैं उनका exemption रहेगा इसके अलावा एक महतवपूर्ण चीजी है कि कोई भी interstate या intra state moment essential goods की चाहिए इसमें medicines है, रसद है, राशन है उसकी moment में प्रतिबंद नहीं है यानि अगर मान लो कोई गेहूं का truck लेके जा रहा है उसमें कोई प्रतिबंद नहीं है essential commodities है, कोई दवाईयों की सामगरी गाड़ी लेके जारा उसमें प्रतिबंद नहीं है हमारे hospital सुभाईव की रूप है 2400 गंटे खुले रहेंगे, उसमें को प्रतिबंद नहीं है chemist shops खुलेंगी, petrol pump खुलेंगे ATM's खुलेंगे, यह सब खुले रहेंगे pregnant women हैं, अगर उनको कहीं जाना है या कोई serious patient है, वो खुले रहेंगे वो जो भी नाका वगरा लगाया जाएगा वहाँ पे अपनी medical slip या detail दिखा सकते हैं जो लोग airport से, ISBT से आ रहे हैं तो देरे देरे करके हम उनको सोट करेंगे इसमें curfew passes issue करने का भी प्रावधान है तो उसमें अगर मॉनलों कोई बहुत ही emergency में किसी को moment की आवशकता पड़ती है तो हम एक help desk बनाएंगे जहां पर वा करकर अपना आवेदन दे सकता है और उसको case to case basis पे वहीं पे curfew passes की विवस्ता की जा सकती है इसका परावधान भी हम कल से secretary में सोचिंगी इसकी कोई विवस्ता बनाने का कारिए करेंगे मेरी जीस में कितनी परिशानी रहेगी मेरी जीस की जो bookings हुई है आप से permissions ली गई है काफी लोगों के फोन आ रहे है कि रहेंगी नो बजे के बाद कोई भी जो है इस तरही की moment के लिए लोग बाहर नहीं निकलें ऐसा जो है सरकार के आदेश है अगर किसी को कोई प्रोग्राम cultural gathering, social gathering करनी है शादी करनी है कुछ भी करना है तो नो बजे से पहले करें और वो भी किसे को मुग करना है मान लिजे कोई आर्ण परसन है उसको जोइन करनी जाना है इसको दो दीन लगेंगे जाने में तो दो दीन का पास बना के लिए चल्स किसान आते हैं, इस अटरेटरूली मंडी में लेकि आ रहे हैं उनको हम exempt करेंगे इसी शर्थ पे कि वो अपना कोईड प्रोटोकोल्स लागू करेंगे मास्क को गरा पहन करके आएंगे advisable ये है कि वो क्योंकि हमारी मंडी में खरीद भी 10 बजे बंद हो जाती है रात को जब यह गेट पास काटते हैं 10 बजे तक काटते हैं तो advisable है कि उससे पहले-पहले हम इसको 10 बजे की टाइम को भी नौ बजे शिफ्ट कर देंगे नौ बजे बाद मंडी में पर्चेज होगी नहीं तो किसाने से आगरे रहेगा कि दिन के समय पे हैं Qood से आघ हैं कि दुकान बंद बन अजो 9 बजे है ग यह रोड़ ऑज्ट पन तक जाते हैं अज़त Allah बाकाएदा इसके लिए हम अब बजे की दुकान बंद करेंके और कशेहर की है शेहर की हो आस पास के कशबों की तो Sweat्चीत की और से बात्चीत करें गे आठ वजय तक हमारे दुकान, धाबे, होटल, रेस्टोरेंट, सब चीज़े हम बंद कर दें, ताकि नो वजय तक यह जो नाइट कर्फ्यू है, इसको पूरी तरह रहेगी है, लेकिन हाईवे के जो होटल, है, रेस्टोरेंट, है, कुछ ऐसे हैं, जिन में होटल, के रूम भी वगारे भी गटित कियें, जिस तरह पुलिस, हाला कि पहला दीन है, आज कर्फी के बात करें, तो, आज छोड़ा लिए अट रहेगा सर, आज हमने जो, कल, पुलिस की दूटी तो हमने अभी से चालू कर दी है, चालानिंग वगारा का और वो सारा कार्य भी हम जो है, कल सु वाइन शोपस पे लगी लगू रहेगा, बिलकुल, जो हमारी लिकर शोपस हैं, अब उन पे भी नो बजे वाला प्रतिबंद बिलकुल करता है, अगर तो पकड़ा जरता है, रात कुल लगता है कि गलत तरीके से जा रहा था, नहीं जान बुच के पालन नहीं कर रहा था, तो क्या कारवाई क्या होगी? इसमें जो हमारा जो एक तो 288 CIPC की और Disaster Management Act है, उसमें कारवाई करेंगे, लोकड़ाउन के दोरान भी जो अनाथराइजड मूमेंट थे, काफी सेक्ड़ों के पुलिस केस, अभी जो है, अभी जो है, लोगों को एफ़ई आर्स और वो कोर् कालता जो भी लोड है, पिशेंट लोड, उसमें सारा शिफ्ट करेंगे, सुविल हॉस्पिटल में, चाहिए उसमें गाईनी ब्रांच हो, उनकी पीडियाट्रिक्स ब्रांच हो, इस सारी की सारी जो है ब्रांचे जो हम शिफ्ट करके, इसको डेडिकेटिट कोवीड अवी कि धाई सो बैड हमने रिजवर कियें कलपनाचाला में और हमें अन्देशा है कि शायद यह सिंख्या बढ़ानी पड़ेगी तो हेल्थ इमर्जेंसी को देखते हुए प्रकॉशन लेगी लेकिन और सारी चुट्टियां रद करके उन सभी परसनेल को वापस बुला लिया गया है कुछ इमर्जेंसी शुट्टिया होती है जैसे मानले जो कोई मेटर्नेटी लिव पर है या कोई वो है जो एस पर रूल प्रस्क्राइब है वो तो जारी रहेगी लेकिन और सारी शुट्टियां रद करने लास्ट कुस्टियां असर आपसे कि क्या आपने आदेश में लो सब लोग फोलो करेंगे और इसमें दोनों पक्षों की सायोग चाहिए एक तो जैसे फर एक्जामपल सर्विस प्रोइडर्स है चाहिए वो ढबा हैं दुकाने हैं रेस्टेंट्स हैं और दूसरा वाँ जाने वाले यानी सेटिजन सा हमारे हैं तो दोनों तरह के सायोग चा चाहिए वो व्यापारी एसोशियेशन है चाहिए ओडाबा एसोशियेशन है होटेल एसोशियेशन सबसे अलावला मिटिंगें भी करेंगे कल से और उनको भी समझाएंगे कि वो समय रहते जो है अपने इस्टुशन को बंद करें